आज़ादी के हवाओं के लहरों में हर उस क्रांतिकारी की महक है जिनके कारण हमारे देश का तिरंगा लहरा रहा है, जिनके कारण हमें आज़ादी मिली। नमस्कार, डीएनपी के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपको बताने वाले हैं आज़ादी के पांच अनसुने किस्से। हर साल 15 अगस्त के दिन भारत की प्रधानमंत्री लाल किले से झंडा फहराते, लेकिन 15 अगस्त उन्नीस में ऐसा नहीं हुआ था। जी हाँ, लोकसभा सचिवालय के पत्र शोध के मुताबिक जवाहरलाल नेहरू ने 16 अगस्त उन्नीस से लाल किले से झंडा फहराया था। फैक्ट नंबर टू, जिस वक्त भगत सिंह जेल में थे तो उन्होंने कई किताबें पढ़ी। कहा जाता है कि फांसी पे जाने से पहले उन्होंने लेनिन की जीवनी पढ़ी थी और जब समय से पहले जेल के अधिकारियों ने उन्हें बुलाया फांसी के लिए तो उन्होंने उनसे कहा था कि जरा एक मिनट रुकिए, मैं एक क्रांतिकारी क्रांतिकारी से तो मिल ले। उन्होंने एक मिनट तक उस किताब को पकड़ा और फिर हवा में छत की तरफ फेंक कर कहा, अब चलो। जैसा कि फ्रीडम एट मिडनाइट में लिखा है कि माउंटबेटन ने कहा था कि 15 अगस्त की तारीख तय नहीं थी। उन्हें ये पता था कि अगस्त या सितंबर के महीने तक उन्हें आज़ादी देनी होगी भारत को। तो उन्होंने 15 अगस्त इसलिए चुना क्योंकि 15 अगस्त को जापान के आत्मसमर्पण का दूसरी वर्षगांठ थी। जनमन गण कवि रविंद्रनाथ टैगोर ने लिखा था, उसे पहली बार 27 दिसंबर 1911 में कलकत्ता में गाया गया था। गणतंत्र दिवस से दो दिन पूर्व यानी कि 24 जनवरी 1950 में इसे राष्ट्रगान के रूप में माना गया। आपको बता दें कि 15 अगस्त को ज्योतिषियों ने आज़ादी के लिए एक अशुभ दिन माना था, इसलिए 15 अगस्त की तैयारी 14 अगस्त से ही शुरू हो गई थी, यानी कि रात के 11 बजे से ही आज़ादी का समारोह सजा था और समारोह की शुरुआत हुई थी वंदे मातरम से। जब हम आज़ादी की बातें करते हैं, जब हम अपने तिरंगे को गौरव से लहराते देखते हैं, तो वो सारे वीर हमें याद आते हैं जिनके कारण आज हम आज़ाद हैं, जिनके कारण आज भारत आज़ाद है, जिनके कारण भारत का गौरव कभी नहीं झुका। नमस्कार, आज के लिए इतना ही। खबरों से जुड़े रहने के लिए डीएनपी को सब्सक्राइब करें।